संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत की स्थायी सदस्यता को लेकर ब्रिटेन और फ्रांस ने भी भारत को अपना समर्थन दिया है। ईरान को संयुक्त राष्ट्र महिला अधिकार निकाय से बाहर कर दिया गया। अमेरिका द्वारा इस प्रस्ताव को संयुक्त राष्ट्र में लाया गया था। सऊदी शाही परिवार के लिए यूजर्स की जासूसी करने के दोषी पाए गए एक पूर्व ट्विटर कर्मचारी को साढ़े तीन साल जेल की सजा सुनाई गई। आज भारतीय सर्राफा बाजार में 22 कैरेट सोने की कीमत बढ़कर पचास हजार तीन सौ रुपये प्रति 10 ग्राम पहुंच गई। वहीं 24 कैरेट गोल्ड के दाम आज चौवन हजार आठ सौ अस्सी रुपये प्रति ग्राम पर कारोबार कर रहे हैं। पिछले 24 घंटों में कच्चे तेल की कीमत में दो डॉलर की बढ़ोतरी हुई है। ब्रेंट क्रूड ऑयल का भाव बयासी दशमलव पाँच नौ डॉलर प्रति बैरल ओपेक बास्केट में तेल का भाव चौहत्तर दशमलव नौ चार डॉलर प्रति बैरल अपडेट हुआ है। पूनावाला फिनकॉर्प अपनी हाउसिंग इकाई पूनावाला हाउसिंग फाइनेंस को टीपीजी ग्लोबल की इकाई परसेस एस जी पीएलटी को बेच रही है। अरुणाचल प्रदेश में भारत चीन के आमने सामने होने के बाद सुरक्षा बलों के जवानों ने सांबा में भारत पाकिस्तान अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर गश्त बढ़ा दी है। भारत के पहले गृह मंत्री सरदार पटेल राष्ट्र में सैकड़ों रियासतों के विलय का नेतृत्व करके देश को एकजुट करने का श्रेय दिया जाता है। उनका निधन आज 15 दिसंबर 1950 में हुआ था। महात्मा गांधी ने द बारडोली सत्याग्रह में अपने महान संगठनात्मक कौशल के लिए वल्लभभाई पटेल को सरदार की उपाधि दी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनकी पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि दी। भारतीय स्टेट बैंक ने अपने marginal cost of lending rates में शून्य दशमलव दो पाँच फीसदी की बढ़ोतरी करने का फैसला किया है। यह बढ़ोतरी सभी अवधि की ब्याज दरों पर की जा रही है। मशहूर अभिनेता स्टीफन बॉस ने आत्महत्या कर ली है। उनका शव होटल के रूम से बरामद किया गया है। स्टीफन बॉस एक बेहतरीन अभिनेता होने के साथ साथ कमाल के डांसर और डीजे भी थे। शाहरुख खान 18 दिसंबर को कतर में फीफा वर्ल्ड कप 2022 के फाइनल में शिरकत करेंगे, जहां वह अपनी अपकमिंग फिल्म पठान का प्रमोशन करेंगे। यमुना एक्सप्रेसवे पर आज से वाहनों की रफ्तार कम हो गई है। ठंड के मौसम में कोहरे के कारण सड़क हादसों को कम करने के मद्देनजर यह फैसला लिया गया है। वाहन निर्माता कंपनी महिंद्रा एंड महिंद्रा इस बार जनवरी में होने वाले ऑटो एक्सपो 2023 में हिस्सा नहीं लेगी, लेकिन कंपनी 26 जनवरी गणतंत्र दिवस के मौके पर अपनी फाइव डोर महिंद्रा थार को लॉन्च करने वाली है। कतर में खेले जा रहे फीफा वर्ल्ड कप के दूसरे सेमीफाइनल में फ्रांस ने शानदार खेले दिखाते हुए मोरक्को को दो जीरो से हरा दिया है। इसके साथ ही अफ्रीकी टीम मोरक्को का पहली बार फाइनल में पहुंचने का सपना भी टूट गया।